Hello students, my name is Neerao and आज के ये वीडियो में हम बात करने वाल है listening section 4 के बारे में Section 4 में आप कैसे school कर सकते हैं क्योंकि listening में कैसा है कि section 1 जो है वो easy होता है, section 2 उससे थोड़ा ज्यादा difficult होता है, section 3 उससे थोड़ा ज्यादा difficult and section 4 जो है वो सबसे ज्यादा difficult होता है क्योंकि difficulty level जो आपको बढ़ता जाता है, यह section 1, यह section 2, यह section 3 and यह section 4 अब ज्यादा तो students को section 4 में problems आती है, अब उसकी वज़ासे वो section 4 में perform नहीं कर पाते हैं और ultimately score जो है कम हो जाता है, अब काफी students को section 4 बहुत ज़्यादा easy लगता है section 4 को आप easy कर सकते हो लेकिन उसके लिए आपको कुछ strategies चाहिए जो आज हम्योड़े में discuss करने वाले है अब यहाँ में सबसे पहली जो strategy में आपको बताने वाला हूँ हो है read fast अब यह सारे strategies को मैं deep में explain कर उससे पहले अगर आप यह बड़ी को YouTube पे देख रहे हूँ तो make sure आपने YouTube चाहँ को subscribe कर लिया है क्योंकि daily एक नय वड़ी आपको मिलने वाला है अगर आप इसे Facebook पे देख रहे हैं तो पेच को follow कर दीजे सारे वीडियों से एक साथ देखने हैं तो आप हमारी ultimate IELTS preparation application उसे download कर सकते हैं इसका link आपको description area में मिलने वाला है अब सबसे पहले पहली जो tip कह सकते हो आपको है read fast अब section 1 में section 2 में section 3 में आपको बहुत जादा reading time मिलता है like 3-4 questions के बाद एक pause होगा जिसमें आपको थरा समय दिया जाएगा कि आप आपके बागी question बढ़ सब्सकों लेकिन section 4 में आपको सिर्फ एक pause दिया जाता है सिर्फ section 3 जब section 3 जो है आपको खतम हो जाता है उसके बाद आपको सिर्फ एक pause दिया जाता है और उसके बाद स्टार्ट हो जाता है सेक्शन 4 और सारे के सारे 1010 कुईशन का अंसर आपको एक ही शॉट में मिल जाता है तो यहाँ पर आपको यह सिंगल ब्वाज मिलता है उसमें आपको आपके 10 कुईशन को बढ़ना होता है तो read fast, जितना और से उतना जल्दी पढ़ना है आपको सारे क्विशन को एक बार देख लो ताकि आपके लिए कोई चीज अन्नोन ना रहे यहाँ पर यह आपको बहुत बहुत ही क्रूशल ही मैनेज करना पड़ेगा क्योंकि जो टैंक दिया जाता है उसमें पूरा section 4 है उसमें पढ़ना तुरा difficult हो जाता है क्या है अगर मैं आसान बासा बताओ तो ऐसे words पूरे sentence में पूरे question में जो आपको आपके question के answer के बारे में कुछ hint दे पाए उसे अगर underlying कर लोगे तो आपको answer ढूंदने में आसानी हो जाएगी जो third one है वो है keep eye on next question अब section 4 जो है उसमें most of the time जो answer होता है जो one word का होता है एक ही word का answer होता है अब वो काफी पार निकल भी जाता है अगर वो निकल गया तो अगर आपकी mind में next question नहीं है तो क्या होगा कि आप माली जी question 11 पर होगा आप से miss होगा है तो आप continuously उसके answer की answer की तलाश में ही रहोगे आप question 12 की तरफ देखोगे भी नहीं तो अगर आप question 12 की तरफ देख भी रहे हो तो अगर ऐसा कुछ भी आएगा तो आप immediately switch कर पाऊगे तो always आपको next question पर ध्यान रखना ही रखना है वैसे तो यह tip आप universal पूरी IELTS listening के लिए ले सकते हो लिखिंग डेड़ी के लिए section 4 में आपको यह tip बहुत जादा help करेगी कि most of the time वहाँ पर जो answer कि सिर्फ one word के होगे तो उसके miss होने के chances जो है वो ज्यादा हो जाते है और उसके बाद जो है listen speech अब अगर आपने मेरा पहला कर्यों देखा है तो आपको पता होगा जिसमें बताया था कि listening के section 4 है उसमें single speaker होता है most of the time एक educational speech होता है को एक lecture होता है ज प्राइम मिनिस्टर की speech देलो English में काफी ज्यादा speeches आपको मिल जाएगी वह आप सुनते रहो सुनते रहो तकि आपकी यह जो skill है वह overall develop होती रहेगी तो यह चार tips follow करके आप आपका listening section 4 का score जो है वह improve कर सकते हो तो बस यह मैं इतना ही आसा रखता हूं आपको यह वीडियो को facebook पे देख रहे हो तो facebook page को follow कर दो अगर आपको ज्यादा study मत रहे है तो हमारी free android application अप्लिकेशन अप्लिकेशन जो आप डावलोड कर से लिंक आपको description एरिया में मिल जाए